Hello and welcome friends, कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे। और ये चल रही है हमारी रेन एंड मार्टिन की सीरीज, इसी को आगे बढ़ाते हुए नेक्स्ट चैप्टर की तरफ मूव करते हैं। और ये जो नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर है इसका नाम है पार्ट्स ऑफ स्पीच। अभी हम ये समझ लें कि पार्ट्स ऑफ स्पीच एक्चुअल में होता क्या है। तो जब हम कोई स्पीच देते हैं, जब हम कुछ बोलते हैं, तो इस बोलने के दौरान हम बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे काम कर रहे होते हैं। जैसे बोलने के दौरान हम कोई नाम ले रहे होते हैं, बोलने के दौरान हम किसी का काम बता रहे होते हैं, बोलने के दौरान हम किसी की कोई क्वालिटी बता रहे होते हैं शायद, या बोलते वक्त हम जो है किसी को ज्वाइन करने की कोशिश कर रहे होते हैं वो वर्ड्स को, ऐसे बहुत सारे काम करते हैं। तो ये जो भी काम हो रहे हैं एक स्पीच के विदिन, इन कामों का होता है कुछ नाम, जिसे कहा जाता है पार्ट्स ऑफ स्पीच। चलते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच को पढ़ते हैं। यहाँ क्या लिखा हुआ है, words are divided into different kinds और classes called parts of speech according to their use, that is according to the work they do in a sentence. The part of speech are eight in numbers. देखो, एक स्पीच कोई भी सेंटेंस में या फिर कोई भी पैराग्राफ में हम जो जो चीजें बोल रहे हैं उनका कुछ काम होता है, ठीक है। तो ये क्या काम करते हैं उसी हिसाब से इनको नाम दिया गया है। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच कितने पार्ट्स में बांटे गए हैं? एट पार्ट्स में, आठ पार्ट्स में बांटे गए हैं। ये कौन कौन से हैं ये हम इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है noun, adjective, pronoun, verb, adverb, preposition, conjunction and interjection, जिसको सब डिटेल में हम पढ़ेंगे आगे चलकर चैप्टर वाइज हम इसको कवर करेंगे। फिलहाल हम एक छोटा सा ओवरव्यू लेंगे इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले लिखा हुआ है a noun is a word used as a name of a person, place और थिंग। तो जब भी किसी का नाम आए, किसी पर्सन का, किसी थिंग का, किसी प्लेस का, तो वो नाम को दर्शाने वाला जो पार्ट है ना, उसे कहते हैं नाउन, ठीक है। अच्छा, अभी यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी गई है कि ये थिंग्स टू टाइप्स के हो सकते हैं। थिंग्स में दो चीजें आती हैं, कौन कौन सी? The word things include all the object that we can see, hear, taste, touch और स्मेल, है ना। थिंग में वो सारी चीजें आती हैं जिसे हम फील कर सकते हैं, टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, सुन सकते हैं, वो सब आ जाता है। इसके apart something that we can think of but can not perceive by the senses. Thing में वो सारी चीजें भी आज आ जाती हैं जिसे हम टच नहीं कर सकते, जिसे हम फील नहीं कर सकते, जिसे हम अपने फाइव सेंसेस से नहीं फील कर सकते, लेकिन फिर भी वो थिंग में आती हैं। तो name of a person, place, thing में, थिंग में दो चीजें आ गई, कौन कौन सी? वो सारी चीजें जिसे हम अपनी फाइव सेंसेस से टच कर सकते हैं फील कर सकते हैं स्मेल कर सकते हैं, देख सकते हैं, सुन सकते हैं। और वो चीज़ें भी आ गई जिसे हम देख सुन नहीं सकते, जैसे इमोशंस भी इसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है? जैसे लव हो गया या हैप्पीनेस हो गया, ये सारी चीज़ें इसके विदिन आ जाती हैं। कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, देख लेते हैं यहाँ क्या लिखा हुआ है। Akbar was a great king Akbar एक नाम है तो ये क्या हो गया? नाउन हो गया, अकबर नाउन हो गया। नेक्स्ट है, Kolkata is on the bank of river Hooghly. तो बहुत सारी सिटीज़ हैं, लेकिन एक सिटी का नाम है कोलकाता तो वो क्या हो गया हमारे लिए? नाउन हो गया। नेक्स्ट है द रोज स्मेल स्वीट बहुत सारे फ्लावर्स हैं, लेकिन हमने एक फ्लावर का नाम लिया है, वो कौन सा फ्लावर है? रोज तो रोज क्या हो गया? नाउन हो गया। इसी तरीके से द सन शाइन्स ब्राइट तो बहुत सारे स्टार्स में से एक स्टार का नाम है सन तो सन क्या हो गया? नाउन हो गया। नेक्स्ट है his courage won him honour courage है ना? हमने कहा कि फीलिंग्स भी आ जाती हैं, जिन्हें हम जो है अपने फाइव सेंसेस से जो है टच हियर लिसन या फिर देख नहीं सकते, ये सब चीज़ें नहीं कर सकते, मगर उसे जो है हम फील कर सकते हैं, जैसे करेज ठीक है? नेक्स्ट लिखा हुआ है एडजेक्टिव एडजेक्टिव की बात करें, लिखा हुआ है an adjective is a word used to add something to the meaning of noun है ना? अगर हम नाउन की बात करें तो नाउन में कौन का आंसर मिल जाता है, लेकिन एडजेक्टिव में कैसा का आंसर मिलता है। यानी कि जब हम नाउन के बारे में कुछ बात ऐड करते हैं, उसे एडजेक्टिव कहते हैं। ऐड करते हैं एडजेक्टिव ठीक है? नाउन के बारे में कुछ क्वालिटी या कुछ विशेषता बताना ही एडजेक्टिव होता है। एडजेक्टिव क्या होता है? नाउन की कोई क्वालिटी, कोई विशेषता बताना, जिसे हिंदी में विशेषण कहा भी जाता है। यहाँ पर लिखा हुआ है he is a brave boy. Boy क्या है? नाउन है, ठीक है? बॉय क्या है? नाउन है, लेकिन ये बॉय कैसा है? ब्रेव है, बहादुर है। तो इस बॉय की कोई विशेषता बताई गई है, तो ये ब्रेव क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया। नेक्स्ट हम देख सकते हैं लिखा हुआ है there are twenty boys in this class. तो बॉयज तो है, पर बॉयज का नंबर भी अगर बता रहा है, कुछ तो बता रहा है उसके बारे में, तो वो एडजेक्टिव हो गया। ट्वेंटी यहाँ पर क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया, जिसको डिटेल में हम आगे एडजेक्टिव के चैप्टर में पढ़ेंगे। फिलहाल अभी के लिए एक ओवरव्यू ही चल रहा है यहाँ पर। नेक्स्ट देखते हैं pronoun. Pronoun is a word use instead of noun. नाम से समझ में आ रहा है प्रोनाउन, नाउन की जगह पर इस्तेमाल किया जाए। अगर हम एक ही नाम बार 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 लें तो शायद वो इरिटेटिंग सा हो सकता है, इसीलिए नाउन की जगह पर जिस चीज को यूज किया जाता है उसे प्रोनाउन कहते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है John is absent because he is ill. हम ऐसा भी कह सकते थे John is absent because John is ill, तो थोड़ा सा शायद ऑकवर्ड लगता है, इसलिए जॉन की जगह दोबारा में ही का इस्तेमाल किया गया। नेक्स्ट यहाँ लिखा है the books are where you left them, the books are where you left them. तो बुक्स uh, को जो है बाद में जब हम उसका यूज कर रहे हैं तो वहां देम का इस्तेमाल किया गया। तो उसी नाउन के लिए जब हम किसी और वर्ड का यूज करते हैं तो वो प्रोनाउन हो जाता है। नेक्स्ट तो वर्ब की बात करेंगे, यहाँ लिखा हुआ है verb is a word use to express an action और स्टेट। तो वर्ब वो होता है जो किसी एक्शन को, किसी काम के होने को, क्रिया जिसे कह सकते हैं, किसी काम के होने को दर्शाए या फिर स्टेट यानी जिसे हम कह सकते हैं अवस्था को दर्शाए, उसे वर्ब कहा जाता है। जैसे हम यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स देख सकते हैं, लिखा हुआ है the girl wrote a letter to her cousin. तो ये जो गर्ल है ये काम कर रही है, क्या काम कर रही है? राइटिंग का, रोट। तो रोट क्या हो गया? वर्ब हो गया। सेकेंड है Kolkata is a big city. तो कोलकाता का स्टेट, इसकी अवस्था बताई जा रही है कि इज, ये बहुत बड़ी सिटी है, तो इज क्या हो गया यहाँ पर? वर्ब हो गया। नेक्स्ट है यहाँ पर iron and copper are useful metals. तो आयरन और कॉपर की अवस्था बताई जा रही है कि वो बहुत यूजफुल है, तो आर क्या हो गया यहाँ पर? वर्ब हो गया। नेक्स्ट देखते हैं हम, यहाँ पर लिखा हुआ है adverb. An adverb is a word using या use to add something to the meaning of verb, adjective and adverb. देखो इसके नाम में छुपा हुआ है एडवर्ब, तो एक तो एड से एडजेक्टिव बन गया, वर्ब से वर्ब बन गया और एडवर्ब खुद। तो ये विशेषता बताता है या ऐड करता है कुछ, किस किसके किसके विदिन, इसके नाम में छुपा हुआ है एडवर्ब। एडवर्ब जो है विशेषता बताएगा या it will add something to adverb में आता है एडजेक्टिव, वर्ब से वर्ब और एडवर्ब इटसेल्फ, यानी कि वो वर्ब का, एडवर्ब का और एडजेक्टिव्स के बारे में कुछ ना कुछ कहने का काम करता है। यहाँ पर हम देख ले, ले, लिख लेते हैं, लिखा हुआ है एग्जाम्पल में he work the he work the sum quickly. तो उसने जो कुछ काम किया है वो बहुत जल्दी किया है, क्विकली, तो ये क्या हो गया? ये एडवर्ब हो गया। नेक्स्ट है the flower is very beautiful, है ना, तो ब्यूटीफुल तो एडजेक्टिव है, लेकिन वेरी ब्यूटीफुल यानी कि एडजेक्टिव में भी समथिंग कुछ ऐड कर देना, उसे हम क्या कहते हैं? एडवर्ब कहते हैं। नेक्स्ट है she pronounce the word quite correctly. तो करेक्टली है मतलब सही से तो कर रहा है, पर क्वाइट करेक्टली यानी कि काफ़ी अच्छे से, बहुत अच्छे से किया है, तो करेक्टली में भी हम कुछ ऐड कर रहे हैं, तो ये जो है क्या हो गया? एडवर्ब हो गया। नेक्स्ट है हम देखते हैं प्रीपोजिशन के बारे में। Preposition is a word used with a noun और a pronoun to show how the person or thing denoted by the noun and a pronoun stand in relation to something else. यह हमें बताता है कि जो नाउन और प्रोनाउन में जो हमने पर्सन या प्लेस या थिंग का जिक्र किया है उसका रिलेशन किसी और चीज़ के साथ। नाउन या प्रोनाउन के नाम पर हमने जिस भी पर्सन, प्लेस या थिंग का जिक्र किया है उसका रिलेशन किसी और चीज़ के साथ जो भी पार्ट ऑफ स्पीच बताएगी उसे हम कहेंगे प्रीपोजिशन। हालांकि नाम से हम इसको एक आइडिया भी ले सकते हैं कि ये पोजीशन को दर्शाता है, एक नाम से एक आइडिया के लिए हम समझ सकते हैं। प्रीपोजिशन में पोजीशन आ रहा है, पोजीशन यानी कि उसकी उसकी जगह बताने की कोशिश करता है। हम एग्जाम्पल्स देखेंगे तो हमें क्लियर हो जाएगा। यहाँ लिखा है the cow there is a cow in the garden तो काउ क्या है? नाउन है है ना? किसी का नाम है किसी प्रजाति का नाम है। तो काउ क्या है? नाउन है। इसका रिलेशन किसके साथ दिखाया जा रहा है? गार्डन के साथ, क्योंकि वो गार्डन में है। तो ये इन या हम दूसरे तरह से कहें तो हम कह सकते हैं कि काउ की पोजीशन बताई जा रही है, कहाँ पर है? गार्डन में है। तो इन क्या हो गया? प्रीपोजिशन हो गया। नेक्स्ट है the girl is fond of music तो गर्ल का रिलेशन बताया जा रहा है म्यूज़िक के साथ। गर्ल नाउन है और रिलेशन उसका म्यूज़िक दूसरी चीज़ के साथ में है। तो यहाँ पर ये जो रिलेशन शो हुआ, इस रिलेशन को दिखाया गया है ऑफ़ की मदद से और इसीलिए जो है ये प्रपोजिशन है। नेक्स्ट है a far little girl sat under a tree तो गर्ल लिटिल गर्ल तो गर्ल नाउन हो गया और वो उसकी पोजीशन क्या है? ट्री के ट्री के नीचे है। तो यहाँ पर अंडर जो है, ये प्रपोजिशन हो गया। ये दूसरी तरह से कह सकते हैं कि गर्ल नाउन का रिलेशन जो है ट्री के साथ में किया गया है तो इसे हम कह सकते हैं प्रीपोजिशन तो बहुत ईजी है कि एक नाउन या प्रोनाउन का रिलेशन किसी और चीज़ के साथ जो भी चीज़ दिखाएगी, उसे हम कहेंगे प्रीपोजिशन या हम आसान शब्दों में ये भी कह सकते हैं कि पोजिशन शो किए जा रही होगी कहीं ना कहीं पर। नेक्स्ट है कंजंक्शन कंजंक्शन क्या होता है? Is a word use to join words और सेंटेंसेस वर्ड्स को जोड़ने के लिए सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए जिनका इस्तेमाल किया जाता है, उन्हें कंजंक्शन कहते हैं। यहाँ पर एग्ज़ाम्पल देखेंगे, बहुत क्लियर हो जाएगा। Rama and Hari are cousin तो रामा का कनेक्शन या उसको कनेक्ट किया जा रहा है हरि के साथ। तो रामा और हरि को जोड़ने वाला कौन? यह है एंड और यही है कंजंक्शन नेक्स्ट है two and two make four दो और दो मिलकर चार बना देते हैं। तो टू एंड टू तो टू को टू के साथ कौन जोड़ रहा है? एंड एंड ही कंजंक्शन है। नेक्स्ट है I ran fast but I miss the train मैं तेज दौड़ा, मगर फिर भी ट्रेन छूट गई। तो तेज दौड़ना और ट्रेन छूटना दोनों के बीच में कनेक्शन बना रहा है कौन? बट तो ये बट क्या हो गया? कंजंक्शन हो गया। नेक्स्ट देखते हैं क्या लिखा हुआ है। An interjection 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 is a word which expresses some sudden feeling as hooray we have won the game या अलास she is dead तो ये कोई ना कोई फीलिंग्स हाई फीलिंग्स को शो करने के लिए किया जाता है। हुरे यानी हैप्पीनेस को शो कर रहा है और अलास यानी कि सैडनेस को शो कर रहा है। तो जब भी किसी फीलिंग को शो करनी होती है तो ये इंटरजेक्शन की मदद से किया जाता है। जनरली आप कॉमिक्स में पढ़ेंगे। कॉमिक्स में ऐसे बहुत सारे वर्ड्स यूज होते हैं जो इंटरजेक्शन होते हैं। अलास या हुरे इस तरह के वर्ड्स जनरली हमें कॉमिक्स में देखने को मिलते हैं। देखो, अभी एक और बात है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बहुत सारी बुक्स में हमें देखने को मिलती है, हम देख लेते हैं वो क्या है। लिखा हुआ है some modern grammars include determiners तो एक और वर्ड है डिटर्मिनर्स इसको भी पार्ट ऑफ़ स्पीच में आजकल मॉडर्न टाइम्स में देखा जाए मॉडर्न सिनेरियो में देखा जाए तो डिटर्मिनर्स को भी पार्ट ऑफ़ स्पीच में इंक्लूड किया जाता है। बेसिकली डिटर्मिनर्स होते क्या है? तो ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ है Determiners are the words like a, an, the, this, that, these, those, every, each, some, any, my, his, one, two, etcetera. तो इस तरह के वर्ड्स जो हैं ये डिटर्मिनर्स होते हैं। तो इनको भी पार्ट ऑफ स्पीच के विदिन इंक्लूड किया जाता है वैसे तो, मगर अगर हम देखें तो ये किसी ना किसी नाउन के बारे में बता रहा होगा। अगर हम दिस को ले लें, this book, this girl, those children, तो ये किसी ना किसी नाउन के पहले ही आता है और नाउन के बारे में ही कुछ बताता है। और जो नाउन के बारे में कुछ बताए, नाउन की कोई विशेषता बताने वाला जो पार्ट ऑफ स्पीच होता है उसे एडजेक्टिव कहते हैं। इसलिए इस बुक के विदिन हमने डिटर्मिनर्स के अंदर ही, डिटर्मिनर्स को ही एडजेक्टिव के विदिन ही काउंट किया गया है। यानी कि अगर आप इजी वर्ड्स में कहें तो आप कह सकते हैं कि डिटर्मिनर्स जो होते हैं एडजेक्टिव ही होते हैं एक तरीके से। यहाँ पर लिखा भी हुआ है all determiners except a, an and the are classed among adjectives. तो इस बुक के विदिन हम एडजेक्टिव्स में ही इनको पढ़ लेंगे। अब देखो कौन से वर्ड कौन सी पार्ट ऑफ स्पीच में आते हैं ये कहना मुश्किल है। वो सेंटेंस के अकॉर्डिंग ही डिटरमाइन किया जा सकता है कि कौन से वर्ड्स कौन सी पार्ट ऑफ स्पीच को रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर इस चीज़ को फाइंड आउट करना है तो इसके लिए हमें कुछ क्वेश्चंस करने पड़ेंगे और इन्हीं क्वेश्चंस को हम करेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट लेक्चर में। तो for that question stay connected. Thank you so much. आपको ये वीडियो अच्छा लगा, समझ में आया तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही जुड़े रहिए हमारे साथ। और नेक्स्ट सेशन में हम क्वेश्चन आंसर्स को कवर करेंगे।